Hello students, welcome to online classes. आज का है हमारा चैप्टर फोर्टीन। चैप्टर फोर्टीन हमारा काफ़ी बड़ा है, इसलिए इसको छोटे छोटे पार्ट्स में हम पढ़ रहे हैं। चैप्टर फोर्टीन में हमने क्या carbon cycle and green house effect पढ़ लिया था। अब हम इसके आगे देखते हैं the oxygen cycle. Oxygen is a very abundant element in our earth. Oxygen क्या होती है? एक एबेंडेंट एलिमेंट होता है, मतलब काफ़ी ज़्यादा मात्रा में अर्थ पर अवेलेबल होता है। It is found the element from the atmosphere to exist extend on 21%. It also occurs extensively in the combined form in earth crust as well as also in air from carbon dioxide. क्या करती है हमारी अर्थ पर जो ऑक्सीजन होता है या अर्थ क्रस्ट पर ऑक्सीजन ओ टू के फॉर्म में प्रेजेंट रहती है और यह एटमॉस्फेयर में 21 परसेंट एग्जिस्ट करता है। यह हमारी अर्थ पर कार्बोनेट्स, नाइट्रेट्स क्या करता है, कार्बोनेट्स, नाइट्रेट्स, सल्फेट्स, इन सभी फॉर्म में भी नाइट्रोजन ऑक्सीजन जुड़ी हुई होती है। हमारे बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल के लिए भी ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। But when we talk the oxygen cycle we are mainly referring to the cycle that maintains the levels of oxygen in the atmosphere. Oxygen from the atmosphere is used up in three processes, namely combustion, respiration and formation. Oxides of nitrogen oxygen is returned to atmosphere in only one major process, that is photosynthesis, and this forms the broad outline of the oxygen cycle. क्या करते हैं अब हम ऑक्सीजन साइकिल की अगर बात करते हैं तो जो ऑक्सीजन होता है वो mainly referring cycles mainly referring cycles होती है और यह जो साइकिल होती है वो ऑक्सीजन को मेंटेन करती है। ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट तो होती है लेकिन ये थ्री प्रोसेस के द्वारा इसको यूज़ करते हैं। पहली कौन सी है यहाँ पर? Combustion, respiration and the formation. ये तीनों प्रोसेस के द्वारा हम इसको यूज़ करते हैं। ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर में ओनली फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के द्वारा ऑक्सीजन वापस रिटर्न हो जाती है और ये क्या करती है, जो ऑक्सीजन साइकिल होती है हमारी, इसको हम थ्री प्रोसेस को इस डायग्राम के द्वारा समझ सकते हैं। देखो यहाँ पर ऑक्सीजन साइकिल दे रखी है। ऑक्सीजन साइकिल में क्या होता है कि यह हमारी एटमॉस्फेयर की ऑक्सीजन है, ये क्या करती है, रेस्पिरेशन, मतलब हम सांस लेने के लिए या सांस लेने के लिए किसका यूज़ करते हैं, ऑक्सीजन का। और ये जो ऑक्सीजन होती है ये एच टू ओ के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। एच टू ओ के फॉर्म में कन्वर्ट होने के बाद क्या करती है, एच टू ओ के फॉर्म में कन्वर्ट हुई हमारी ऑक्सीजन गैस और फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के द्वारा, देखो ये यहाँ पर फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के द्वारा एटमॉस्फेयर में चली जाती है। और जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं हमारे C six H twelve O six, किसका फॉर्मूला है ये, ग्लूकोज का, इसके द्वारा भी हम एनर्जी प्राप्त करते हैं। और अगर इसमें क्या करते हैं, ये भी रेस्पिरेशन प्रोसेस के द्वारा सी ओ टू में कन्वर्ट हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड में। कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में प्लांट वापस ले लेते हैं और क्या करते हैं, वापस ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स फॉर्म करते हैं। इस प्रकार की जो साइकिल होती है इसको हम बोलते हैं ऑक्सीजन साइकिल। अब हम अगला टॉपिक देखते हैं इसका, ओजोन लेयर।
ओजोन लेयर क्या होती है? Elemental oxygen is normally normally found in the form of diatomic molecules. Diatomic molecules means दो एलिमेंट ऑक्सीजन में डायटोमिक मॉलिक्यूल्स मतलब दो मॉलिक्यूल्स का होना। तो हमारे जो एलिमेंटल ऑक्सीजन होते हैं उसमें दो मॉलिक्यूल्स होते हैं, जैसे ऑक्सीजन प्लस ऑक्सीजन मिलकर क्या बनाते हैं, टू सॉरी टू मॉलिक्यूल्स। ये वाला नहीं आएगा यहाँ पर, ये यहाँ पर आएगा, तो ओ टू ऑक्सीजन्स फॉर्म करते हैं। जब हम एटमॉस्फेयर के ऊपर की लेयर में जाते हैं तो हमें ऑक्सीजन ओ थ्री के फॉर्म में जाती है। जैसे कि ये हमारा एटमॉस्फेयर है, इसके ऊपर वाली मतलब हायर लेयर में अगर हम जाते हैं तो हमको ओ थ्री मतलब ओजोन फॉर्म होती है। इस ओ थ्री को हम क्या बोलते हैं, ओजोन। और ये जो ओजोन्स होती है हमारी पॉइजनस का काम करती है। ओजोन क्या करती है हमारे लिए, पॉइजन्स का काम करती है और ये एक हार्मफुल रेडिएशन को फॉर्म करती है। इसलिए क्या होता है लंग्स, इसलिए क्या होता है कि जो हम बहुत ज़्यादा लकी है, देखो ये यहाँ पर दे रखा है इसमें, we are lucky that not stable near the earth surface, मतलब हम लोग बहुत ज़्यादा लकी है कि अर्थ की सरफेस पर ओजोन नहीं मिलती है। यह अपर लेयर एटमॉस्फेयर पर हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। यह असेंशियल फंक्शन यूवी रेडिएशन तक नहीं पहुँचने देगी। रिसेंटली हमने डिस्कवर किया कि recently it was discovered that ozone layer getting depleted. Various man made compounds like C F C S carbon compounds having both fluorine and chlorine. क्या होता है कि जो रिसेंटली हमने क्या डिस्कवर किया कि जो ओजोन लेयर होती है वो ख़राब हो रही है, तो वो किसकी वजह से हो रही है, तो यह क्लोरोफ्लोरोकार्बन की वजह से हो रही है। और कभी-कभी ओजोन लेयर में होल हो जाते हैं और हमने क्या डिस्कवर किया कि जो ओजोन लेयर होती है वो ज़्यादा होल होने लग जाते हैं तो अर्थ पर रहने वाले पीपल्स को नुकसान पहुंचाती है। ओजोन लेयर डैमेज ना हो इसके लिए बहुत सारे पीपल्स यहाँ पर वर्क कर रहे हैं ओजोन लेयर के लिए। इस समय बहुत सारे पीपल्स वर्क कर रहे हैं और सबसे ज़्यादा ओजोन को डैमेज कौन करते हैं, हमारा क्लोरीन एंड फ्लोरीन। ये दोनों जो गैसें होती है ये हमारे सबसे ज़्यादा हार्मफुल्स होती है ओजोन के लिए। यहीं पर हमारा चैप्टर क्लोज होता है। Thank you so much.